भारत जिसे 7500 किलोमेटर कोस्ट लाइन और सम्रिध संस्कृतिक विरासत की सौकात प्राप्त है। अपनी तरह का पहला पारिसर है जिसमें भारत की सम्रिध और विविध समुद्री विरासत का प्रदर्शन किया जाएगा। खलपा बस्तियों के प्राजीन घरों, गलियों और बाजारों की रूप रेखा होगी जो आगंतुकों को हडपा शहर के जीवन से रूबरू कराएगी। NMHC प्रोजेक्ट्स में चार थीम पार्ख प्लान किये गए हैं। इस मारकों का थीम पार्ख, समुद्री और नौसीना थीम पार्ख, क्लाइमेट थीम पार्ख, एडवेंचर और अम्यूजमेंट थीम पार्ख शामिल हैं। सततर मीटर की उजाई पर विराजमान आइकॉनिक लाइट हाउस म्यूजियम, दुनिया का सबसे उचा लाइट हाउस म्यूजियम होगा। कोस्टल स्टेट्स पविलियन, स्थानिय फूड, आर्ट्स और कल्चर को एक साथ लाएं। NMHC, म्यूजियम थीम वाले होटेल और मैरिटाइम थीम वाले इको रिजोर्ट के साथ महमान नवाजी का पेजोड विकल्प प्रदान करता है। बेहतर जलमार्ग कनेक्टिविटी के साथ, परियठक अपने होटेल से यात्रा करने के अलाबा, म्यूजियम में विभिन गतिविदियों और सेंट्रल कोट यार्ड में साउंड एन लाइट शो का आनंद लेने के लिए आगे बढ़ेंगे। इस म्यूजियम में दो चरणों में कुल 14 गैलरीज बनाई जाएंगे, जो हडपा युग से लेकर आज के आधुनिक समय तरके उदाय और पराक्रम की गाथाएं दर्शाएंगे। गैलरीज दो, हडप पावासी, पथ प्रदर्शक नाविक, मौजूदा इंट्रोडक्शन वीडियो और टाइम लाइन, मिनी फ्लाइंग थिएटर अनुभव की शुरुवात की जाती हैं, जो आगंतुकों को समय के साथ यात्रा कराती हैं। सभी मनुरंजक सुविधाओं से परिपूर्ण इस लोथर टाउन में बहतरीन कारेशालाएं, बहतर सडके, भव्य इमारते, कामकाजी डॉक, जहाज और व्यापार संबंधी विभिन इंटराक्टिव सुविधाईं मौजूद होंगे। गैलरी तीन हडपा के बाद की ट्राजेक्ट्री और जलबायू परिवर्तन का प्रभाः। हडपा युग के बाद की जिंदगी दर्शाने वाली अनूठी प्रतर्शनी। ये गैलरी मिट्टी के बरतनों की संस्कृती, लोहे के प्रयोग, संस्कृती और व्यापार के बरते दायरों और महा जनपद काल में लिखे नुस्खों की जानकारी प्रदान करेगी। गैलरी चार ग्रीको रोमन दुनिया के साथ भारत का संपर्ग। ये गैलरी ग्रीको रोमन मारुयाग, पश्चिमी और दक्षणी राज्यों की यथार्थवादी कहानी कहती है, जहां उनके समारकों और शहर के द्रिश्यों का चित्रण 3D Mural Wall Treatment में किया गया है। ये गैलरी समुद्री गतिविधियों को दर्शाने वाले व्यापार, जीवन शैली और डॉक के बारे में जानकारी प्रदान करती है। नेवी गैलरी ये गैलरी नौसेना और ततरक्षक बलों की साहसिक और वीर गाथा के प्रतिसमर्पित है। इस विशेश जगह पर आगंतुक, Know Your Navy नामक एक दमदार नाट्य शो का हिस्सा बन कर भारती ये नौसेना की शक्तियों से रूपरू होते हैं। बेहतरीन अनुभव के लिए यहां Life Abord a Naval Vessel है, जो डिस्ट्रॉयर और सब्मरीन के बारे में कभी न मिलने वाला तजुर्बा देता है। साथ ही अनुखे अनुभव के लिए VR Pods और नौसेना के जहाजों के अनुसार थीम वाले इंटराक्टिव आर्केड स्टाइल गेमिंग जोन भी मौजूद है। भारतिय तटरक्षक बल के जीवन को उजागर करने के लिए इंटराक्टिव टाइम लाइन और विडियो के साथ एक विशेश क्षेत्र नामित किया गया है। वहीं समापन क्षेत्र, विडियो और मल्टी मीडिया मूर्तियों के जरिये नौसेना और तटरक्षक समुदाय को सलामी और शद्धान जलिया अपित करता है। इसका उदेश्य युवा पीढ़ी के दिलों में देश भक्ती का जज़बा जगाना और गर्व से देश सेवा में जोडने के लिए प्रेरित करना है। बरतमान में 3.5 लाख क्यूबिक मीटर का शत प्रतिशत मिट्टी का काम और 32 मीटर बाउंडरी फेंसिंग का काम पूरा हो चुका है। लगभग बारहस और धेर लगाने के साथ पाइल कैपिंग का कार्य प्रगती पर है। 10 लाख लीटर क्षमता के साथ पानी की टंकियों का निर्मान और जलापूर्ती का 90 प्रतिशत कार्य पूरा हो चुका है। जिस तरह के वड़िया में Statue of Unity आज देश और विदेश के परियतकों को अपनी और आकर्षित करने में कामियाब हो रहा है। उसी तरह आने वाले समय में NMHC Project अंतर राष्ट्रिय परियतन स्थल के रूप में अपनी पहचान बनाने के साथ स्थानिय समुदायों के लिए रोजगार और आयस रिजन तथा सतत विकास में योगदान देगी। NMHC दुनिया की संपूर्ण तटिय विरासत को एक स्थान पर प्रदर्शत, संरक्षत और आम्ग जनता के बीच जागरूपता पैदा करने के लिए समर्पित है। अद्वितिय, एतिहासिक और स्थानिक संदर्ब में अपना स्थान बनाने में राश्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर खरा उतरता है। क्यूंकि लोथल दुनिया के सबसे प्राचीन डॉक्या डाउन में से एक है, जो मैद्वा कांक्षी परियतन और संस्कृति केंद्र बनने की ओर बढ़ रहा है। आने वाले समय में, NMHC एक विश्वस तरिये परियतन स्थल के रूप में अपनी पहचान बनाएगा।